Good day to all of you. जैसा कि आप जानते हैं, वीक के पहली क्लास में कुछ नया सीखते हैं और उसके अगली क्लास में आप उस क्लास का प्रैक्टिस करते हैं। आज आपकी यह प्रैक्टिस क्लास है। इस क्लास में आप कल की क्लास का अभ्यास करेंगे। आइए अभ्यास करने से पहले कुछ प्रश्न पूछ लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं सेक्शन ऑप्शन से क्या होता है? सेक्शन विकल्प से आप अपने पैराग्राफ या लाइन को सेक्शन मतलब उसे बॉक्स में डिवाइड कर सकते हैं। कॉलम के साथ साथ आप लाइन में इंडेंट यानी मार्जिन भी दे सकते हैं और इसका बैकग्राउंड कलर भी बदल सकते हैं। क्या आप जानते हैं फुटनोट और एंडनोट में क्या अंतर होता है? फुटनोट को आप किसी भी पेज पर लगा सकते हैं और उसे अलग-अलग पेज पर देख सकते हैं और इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन एंड नोट को आप केवल डॉक्यूमेंट के लास्ट पेज में अप्लाई कर सकते हैं और इसका उपयोग कर सकते हैं। क्या आप सभी जानते हैं कि चेंज से क्या होता है? चेंज की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किए गए बदलाव को देख सकते हैं। उसमें अगर कोई यूजर कोई चेंजेस करता है तो आप उसे देख सकते हैं, वह अलग से फॉर्मेटिंग में बनकर आ जाता है। क्या आप बता सकते हैं फील्ड नेम में से शेडिंग हटाने के लिए क्या करेंगे? फील्ड नेम में से शेडिंग को हटाने के लिए फील्ड शेडिंग का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं टेक्स्ट फ्रेम का उपयोग क्यों करते हैं? टेक्स्ट फ्रेम की मदद से आप पेज पर एक-एक फ्रेम इंसर्ट कर सकते हैं और फ्रेम के अंदर कुछ लिख सकते हैं। टेक्स्ट फ्रेम टेक्स्ट बॉक्स की तरह काम करता है जिसे आप कहीं पर भी रख सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं Horizontal ruler का उपयोग क्यों करते हैं? Horizontal ruler से आप पेज पर अलग-अलग स्टाइल में एक प्रकार की लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और उसकी अपने अनुसार फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। अब आप सबसे पहले कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। आइए अब कल की क्लास का अभ्यास शुरू करते हैं। सबसे पहले फॉर्मेटिंग बार का अभ्यास करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपने डॉक्यूमेंट के टेक्स्ट या लाइन और पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी फॉर्मेटिंग करने से पहले आपको सेलेक्ट करना होता है, क्योंकि कंप्यूटर को पता नहीं चलता है कि क्या करना है। इसलिए आप सभी फॉर्मेटिंग करने से पहले आप अपने पैराग्राफ या लाइन या टेक्स्ट को बताए गए किसी भी विधि के द्वारा सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आए। यह विकल्प फॉन्ट साइज़ का है। अब यहाँ से आप अपने टेक्स्ट के साइज़ को बढ़ाएँ। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉन्ट स्टाइल पे लेकर आए। यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर बहुत सारे अलग अलग प्रकार की राइटिंग मौजूद रहती हैं। यहाँ से आप किसी भी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर लें या राइटिंग के स्टाइल को सेलेक्ट कर लें, वह आपके टेक्स्ट, लाइन या पैराग्राफ पर अप्लाई हो जाएगा। अगर आपका लाइन या पैराग्राफ जिस पे आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं वह अनसेलेक्ट हो गया है तो दोबारा से उसे सेलेक्ट कर लें और उसके बाद बोल्ड, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, बोल्ड का उपयोग करें। फिर आप बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर उसके बाद ऊपर की दो लाइन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद उसके कलर को चेंज कर लें, उसके टेक्स्ट या फॉन्ट के कलर को चेंज कर लें। फिर सबसे लास्ट लाइन को सेलेक्ट करें, उसके भी फॉन्ट के कलर को चेंज कर लें। अब जहाँ पे आपने बुलेट्स या नंबरिंग लगाए हुए हैं, उन दोनों लाइन को सेलेक्ट कर लें, फिर अंडरलाइन को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद उसे हाईलाइट कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने टेक्स्ट, लाइन या पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को कर सकते हैं। अब आप दिए गए पैराग्राफ को दो पेज में डिवाइड करें और फिर पेज, फुटनोट और एंडनोट का उपयोग करके दिखाएँ और बताएँ कि इससे क्या होता है। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फुटनोट और एंडनोट से क्या होता है। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पैराग्राफ को डिवाइड कर लें, नेक्स्ट पेज पे लेकर चले आए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
यहाँ पे अपने कर्सर को रखें दूसरे लाइन के आगे, फिर एंटर बटन का उपयोग करके नेक्स्ट लाइन पे लेकर आए, फिर अपने पॉइंटर को यहाँ पे रखें और कुछ टाइप करें यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट ऑफ, उसके बीच में पॉइंटर को रखें, फिर इंसर्ट पे जाएँ और फुट नोट और एंड नोट पे क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे कैरेक्टर सेलेक्ट करें, सी लें, यहाँ से कोई भी सिंबल्स को सेलेक्ट कर लें। अब यहाँ पे टाइप पे देखें, फुटनोट को सेलेक्ट करें और देखें आपके पेज के सबसे एंड में वह कैरेक्टर आ गया और उसे हम टाइप करेंगे। यहाँ पे Computer Shiksha है जो भी हमने वहाँ पे टाइप किया था वहाँ पे आ जाएँगे। अगर हम सबसे नीचे क्लिक करेंगे जहाँ पे फुटनोट शो कर रहा है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्ट वहाँ पे चले जाएँगे जहाँ पे हमने टेक्स्ट को टाइप किया था और ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज के बीच में कर्सर रख के हमने फुटनोट लगाया था। अब यहाँ पे जब भी हम क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट हम अपने पेज के एंड में जहाँ पे हमने फुटनोट लगाया है, तो इस तरह से फुटनोट का उपयोग करके हम डायरेक्ट वहाँ जा सकते हैं जहाँ पे हमने फुटनोट का उपयोग किया है और जहाँ पे हमने टेक्स्ट को टाइप किया है वहाँ पे। अब हम नीचे कुछ और टेक्स्ट को टाइप करते हैं जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज के बीच में रखेंगे पॉइंटर को, कर्सर को। फिर फुटनोट और एंडनोट पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे हम फुटनोट को सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिक रखेंगे यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक करेंगे या फिर कुछ टेक्स्ट को टाइप करेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने जब भी क्लिक किया तो कुछ नहीं हो रहा था। अब हम क्लिक करेंगे टेक्स्ट टाइप करने के बाद तो डायरेक्ट हम वहाँ पे आ गए पेज के टॉप पे जहाँ पे हमने फुटनोट का उपयोग किया था। यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर हम वहाँ पे आ जाएँगे।
फिर हम उसके नीचे कुछ टेक्स्ट को टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ब्रैकेट ओपन रखेंगे यहाँ पे, फिर ब्रैकेट क्लोज। अब अपने पॉइंटर को यानी कि कर्सर को इसके बीच में रखेंगे। यहाँ पे जैसे देखिए फुटनोट लिख के आ रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को इंसर्ट पे लेकर जाएँगे, फुटनोट और एंडनोट पे क्लिक करेंगे। अब इस बॉक्स के अंदर से एंडनोट को सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके कर देंगे। अब देखिए एंडनोट जो है अगले पेज पे आया, मतलब अगले पेज के ऊपर वाले पार्ट पे। यहाँ पे हम कोई भी टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्ट एंड नोट पे चले जाएँगे यहाँ पे। और फिर अगर हम यहाँ पे पॉइंटर रख के जैसे क्लिक करेंगे इस पे, तो हम डायरेक्ट वहाँ पे आ जाएँगे पेज के अगले पार्ट पे। अगर हम फुटनोट पे क्लिक किया तो हम यहाँ पे फुटनोट में आ गए। अगर हम एंड नोट पे या फुटनोट पे जो भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट हम उस जगह पे चले जाएँगे जहाँ पे हमारा टेक्स्ट है। तो इस तरह से हम फुटनोट और एंड नोट के उपयोग से पेज के कहीं भी किसी भी हिस्से पे डायरेक्ट हम आ सकते हैं फुटनोट और एंड नोट के मदद से। अब आप इंसर्ट मेनू के सेक्शन ऑप्शन का उपयोग करके दिखाएँ, जिसमें पैराग्राफ को दो सेक्शन में बांटकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेक्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें जो आपने टाइप किया है, और उसके बाद अपने पॉइंटर को इंसर्ट विकल्प पे लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद सेक्शन विकल्प को सेलेक्ट करें। एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको सेक्शन का नाम टाइप करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप अपने नाम को भी टाइप कर सकते हैं या कुछ और भी टाइप कर सकते हैं। उसके बाद आपको कॉलम वाले विकल्प को सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप सभी उसके कॉलम के लाइन को बढ़ा सकते हैं कि कितने लाइन आपको रखना है, कितना कॉलम रखना है, एक रखना है, दो रखना है।
हमें दो रखना है यहाँ पे, उसके बाद इंडेंट को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम इंडेंट को भी बढ़ा सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। बिफोर सेक्शन से यहाँ पे बढ़ेगा और आफ्टर में यहाँ से कम होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सेक्शन के कलर को भी चेंज कर सकते हैं। जो भी आपको कलर पसंद है उसे सेलेक्ट करें और इंसर्ट पे क्लिक कर दें। इस तरह से आप सेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप दूसरे पेज में कैप्शन का अभ्यास करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कैप्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने राइटर के पेज पर ड्राइंग बार टूल्स की मदद से कुछ चित्र को ड्रैग करें या कुछ चित्र को बनाएँ। जैसे हमने यहाँ पे पहला चित्र को बना लिया, फिर उसके बाद इसको सेलेक्ट किया हमने, इंसर्ट पे गए, क्लिक किया यहाँ पे। उसके बाद कैप्शन विकल्प पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आएगा, यहाँ से हम ड्राइंग या जो भी है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आप यहाँ से नंबरिंग के फॉर्मेट को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे कैप्शन का नाम भी दे सकते हैं या इससे रिलेटेड जो टेक्स्ट आपको टाइप करना है किसके बारे में कि यह चीज़ है क्या। टेक्स्ट को टाइप करने के बाद ओके पर क्लिक कर दें। अब देखिए इस चित्र के साथ में जो हमने टेक्स्ट भी टाइप किया था, वह पूरा आ गया। तो इस तरह से हम कैप्शन विकल्प के मदद से किसी भी ऑब्जेक्ट, टेबल, टेक्स्ट को डिज़ाइन देके उसके बारे में हम टेक्स्ट के अंदर उसके अंदर टाइप कर सकते हैं, दे सकते हैं कुछ भी। अब आप अपने डॉक्यूमेंट पर टेक्स्ट फ्रेम लगा के दिखाएँ, जिसमें स्कूल अथवा Computer Shiksha के बारे में लिखा होना चाहिए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर लगाएँ। आइए वीडियो को देखकर अब टेक्स्ट फ्रेम विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पेज को स्क्रॉल करके अपने टेक्स्ट को ब्लैंक लाइन पे लेकर आएँ, एक नई लाइन पे लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को इंसर्ट पे लेकर आएँ, क्लिक करें यहाँ पे और फिर फ्रेम लिखे हुए विकल्प को ढूंढें, यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे होंगे। पहला ऑप्शन टाइप का है, जिसमें आप उसके विड्थ को बढ़ा सकते हो, हाइट को बढ़ा सकते हैं, आप उसके पोजीशन को देख सकते हैं, कैसे रखना है, हॉरिजॉन्टल रखना है, लेफ्ट से रखना है, राइट से रखना है। मान लीजिए हमने सेंटर में ले लिया इसको। उसके बाद हम ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे जो कि नेक्स्ट विकल्प है। फिर हम रैप सेलेक्ट करेंगे। इसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग विकल्प हैं, जैसे कि नन, बिफोर, आफ्टर, पैरेलल। इसमें से आपको जो भी सेलेक्ट करना है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप बॉर्डर्स इंसर्ट करना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं तो बॉर्डर्स को सेलेक्ट करें और इसके अंदर आप बॉर्डर के अलग-अलग स्टाइल्स जो कि लाइन के स्टाइल होते हैं उनके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। आप शैडो दे सकते हैं, उसके स्पेसिंग कंटेंट्स को ठीक कर सकते हैं। जो भी आप अपने टेक्स्ट के फ्रेम की सेटिंग को करना चाहते हैं आप कर सकते हैं इसमें यहाँ से। उसके बाद आप इसके जो आपने फोर साइड बॉर्डर लगाया है उसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं आप यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आपको जो भी कलर पसंद हो आप उस कलर को सेलेक्ट कर लें।
अब आप उसके टेक्स्ट फ्रेम के बैकग्राउंड के कलर को भी चेंज कर सकते हैं बैकग्राउंड विकल्प से। जो भी कलर आपको अच्छा लगे यहाँ से सेलेक्ट कर लें, उसके बाद ओके कर दें। ये आपका टेक्स्ट फ्रेम है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसके विड्थ को, हाइट को यहाँ से माउस या टच पैड के द्वारा उसके लेफ्ट बटन को दबा के ड्रैग करके इसे बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। इसके बीच में आप आप चाहें तो टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप टाइप करना चाहें तो सामने वीडियो में दिखाया जा रहा है, देख के टाइप कर सकते हैं। अगर अपने मन से टाइप करना है तो आप अपने मन से भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे देखें कि हमने कुछ स्पेलिंग को मिस मतलब गलत टाइप किया हुआ है तो रेड आ गया नीचे। हिंदी के वर्ड्स जो होते हैं वो पहले से ये शो करते हैं नीचे रेड लाइन। आप इसे आप स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प के द्वारा ठीक कर सकते हैं, जो कि आप आगे सीखेंगे। अब आप इसे सेलेक्ट करके आप उसकी फॉर्मेटिंग को भी कर सकते हैं। टेक्स्ट फ्रेम के अंदर हमने इसे बोल्ड कर लिया। तो इस तरह से आप टेक्स्ट फ्रेम विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप पैराग्राफ में सबसे ऊपर और दूसरे पेज के पैराग्राफ के बाद में Horizontal ruler को लगाकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें, वीडियो को देखें और लगाएँ। आइए वीडियो को देखकर अब Horizontal ruler विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। आप अपने राइटर के पेज को स्क्रॉल करके नीचे की तरफ ला सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद एक नई लाइन पे अपने पॉइंटर को रखें या टेक्स्ट के ऊपर रखें। उसके बाद इंसर्ट पे जाएं। उसके बाद आप इंसर्ट के अंदर हॉरिजॉन्टल।
रूलर विकल्प को सेलेक्ट करें। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर बहुत से अलग अलग प्रकार की हॉरिजॉन्टल लाइन होंगी। इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे, इसे आप इसको यहाँ से स्क्रॉल करके या ड्रॉप डाउन करके नीचे कर सकते हैं, ऊपर कर सकते हैं इसे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, उसको सेलेक्ट करें और फिर ओके कर दें। अब देखें कि वह लाइन जहाँ पे आपका टेक्स्ट यानी कर्सर था, जहाँ ब्लिंक कर रहा था, वहाँ पे वह लाइन आ गया। तो यह आपका Horizontal ruler होता है। तो इस तरह से आप Horizontal ruler को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप दूसरे पेज पर किसी दूसरी फ़ाइल को इंसर्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं करंट फ़ाइल पे किसी दूसरे फ़ाइल को कैसे इंसर्ट करते हैं या इसे इंसर्ट करने के लिए क्या करेंगे। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को या कर्सर को जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, एंटर करके न्यू लाइन पे लेकर आए, अपने पॉइंटर को मेनू बार के इंसर्ट विकल्प पे लेकर जाएँ, यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको फ़ाइल लिखे हुए विकल्प को ढूंढना है, उस पर क्लिक करना है। जैसे ही फ़ाइल विकल्प पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं कि कहाँ पे है, उस लोकेशन को चूज़ करें, जैसे कि डेस्कटॉप, डाउनलोड, डॉक्यूमेंट। मान लीजिए हमारा डॉक्यूमेंट डेस्कटॉप पे है तो हम डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे और उस फाइल को ढूंढेंगे, फिर उसे सेलेक्ट कर लेंगे और फिर सेलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए कि जहां आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा था वहीं पे वह फाइल ओपन हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसे स्क्रॉल करके नीचे की तरफ देख सकते हैं, ऊपर भी देख सकते हैं कि आपका यही वो पेज है जहाँ पे हमने फाइल को ओपन किया। तो इस तरह से आप फाइल ऑप्शन के द्वारा करंट डॉक्यूमेंट पे किसी भी फाइल को ओपन कर सकते हैं। अब आप ऑटो करेक्ट की मदद से कुछ स्पेलिंग ठीक करेंगे, जैसे कि सी एस को Computer Shiksha. ध्यान रहे कि कोई भी अल्फ़ाबेट के अनुसार ऑटो करेक्ट ना लगाए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो करेक्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अगर आप अपने पेज के पहले पेज पे हैं और वहाँ पे बहुत सारे टेक्स्ट टाइप है, पहला पेज कंप्लीट है तो आप स्क्रॉल करके अपने पेज को नीचे लेकर आएँ या जहाँ पे आप टाइप करना चाहते हैं वहाँ पे अपने कर्सर को रखें और वहाँ पे टाइप करें। जैसे इसमें पहले से ऑटो करेक्ट है तो हमने सी एस को टाइप किया और स्पेस बार उपयोग किया तो सी एस के लिए जो हमने टेक्स्ट दिया था वह ऑटोमेटिक आ गया। सी एस मतलब Computer Shiksha. अगर हमें ऑटो करेक्ट दोबारा से लगाना है या उसे हटाना है तो फॉर्मेट पे जाएँगे, ऑटो करेक्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम रिप्लेस के अंदर उस वर्ड को टाइप करेंगे, जैसे आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में। सी एस जब भी हम टाइप करें उसके जगह Computer Shiksha है। हमने ये चीज़ दिखाया, इसको डिलीट कर दिया यहाँ से। तो अब जब भी आप टाइप करेंगे सी एस तो यहाँ पे Computer Shiksha नहीं आएगा क्योंकि हमने वहाँ से डिलीट कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से हम फॉर्मेट पे जाएँगे, ऑटो करेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम किसी और टेक्स्ट को ढूंढेंगे, उसे सेलेक्ट करेंगे या फिर इसे क्लोज कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। मान लीजिए हमने यहाँ पे अचीव टाइप किया, स्पेस बार का उपयोग किया तो कुछ नहीं आया। फिर से हम दोबारा से अब कर रहे हैं अक्रॉस, फिर भी कुछ नहीं हुआ। अब हम इसे बैक स्पेस के द्वारा मिटा देंगे। फिर से हम फॉर्मेट पे जाएंगे, ऑटो करेक्ट पे जाएंगे। यहाँ पे हम ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से अब हम उस फॉर्मेट को ढूंढेंगे जो टेक्स्ट सही है। उसके स्पेलिंग को देखने के बाद अब हम दोबारा से टाइप करेंगे जो हमारे ऑटो करेक्ट ऑप्शन विकल्प के अंदर मौजूद है या अवेलेबल है। हमने यहाँ पे एक्सीडेंट टाइप किया, जो हमने अभी यहाँ पे टेक्स्ट को देखा जो पहले से हमारे अंदर इस ऑटो करेक्ट ऑप्शन के अंदर है। फिर से हम दोबारा से फॉर्मेट पे जाएंगे, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद रिप्लेस के अंदर सी एस को टाइप करेंगे और जब हम सी एस टाइप करें तो क्या आना चाहिए, विथ के अंदर टाइप करेंगे और फिर न्यू पे क्लिक कर देंगे। अब देखें यहाँ पे सी एस के बराबर में आया, फिर यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। जब भी हम सी एस और स्पेस बार का उपयोग करेंगे तो Computer Shiksha ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस तरह से आप ऑटो करेक्ट विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप ड्राइंग टूल बार से कोई ड्राइंग बनाएँ और फिर से ग्रुप में करके दिखाएँ और बताएँ जब डिलीट करेंगे तो क्या होता है। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ग्रुप विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। मान लीजिए हम राइटर के पेज पर किसी भी तीन चित्र को ड्रैग कर लिया ड्राइंग टूल बार की मदद से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ड्रॉ करने के बाद अब हम चाहते हैं कि ये तीनों चित्र एक साथ ही, इसमें कोई भी फॉर्मेटिंग या एक साथ ही या मूव हो इधर उधर, तो हम इसके लिए ग्रुपिंग का उपयोग करेंगे। आप पहले चित्र को सेलेक्ट करें, दूसरे चित्र को सेलेक्ट करने के लिए एक टाइम पे ही शिफ्ट बटन का उपयोग करें, उसे दबा के रखें, फिर दूसरे चित्र को सेलेक्ट करें, फिर तीसरे को सेलेक्ट करें। इस तरह से आप शिफ्ट बटन के द्वारा तीनों चित्रों को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप फॉर्मेट पर जाएं, ग्रुप पे क्लिक करें, अब यहाँ से ग्रुप विकल्प को सेलेक्ट कर लें। फिर आप फॉर्मेट पे जाएं, ग्रुप विकल्प पे जाएं, यहाँ से आप एंटर ग्रुप को सेलेक्ट कर लें। अब देखें आप एक एक करके चित्र को सेलेक्ट करें और फिर आप शिफ्ट के साथ तीनों चित्रों को सेलेक्ट करके देखें। फिर फॉर्मेट पे जाएं, ग्रुप को सेलेक्ट करें। जब आप ग्रुप को सेलेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो ये तीनों चित्र एक साथ सेलेक्ट होगा। अब इसे आप ड्रैग करेंगे, इधर उधर मूव कराएंगे तो यह एक साथ ही तीनों चित्र इधर उधर मूव होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसके कलर को चेंज करेंगे तो यहाँ पे एक साथ ही तीनों चित्रों के अंदर का कलर चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमने वहां से ग्रुप का ऑप्शन को सेलेक्ट कर रखा है। हम जो भी यहाँ से कलर को सेलेक्ट करेंगे यह कलर एक साथ तीनों चित्रों में चेंज हो जाएगा। दोबारा से अब फॉर्मेट पे जाएंगे, ग्रुप विकल्प पे जाएँगे। अब देखिए कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि हमने चित्र को अनसेलेक्ट कर रखा था। दोबारा से हम चित्रों पे क्लिक कर देंगे, फिर फॉर्मेट पे जाएँगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर ग्रुप विकल्प को सेलेक्ट करेंगे और वहाँ से अनग्रुप को सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। अब देखें, फिर फॉर्मेट पे जाएँ, फ्लिप पे जाएँ, ग्रुप को सेलेक्ट करें और अनग्रुप को सेलेक्ट कर लें और साइड में क्लिक कर दें एक बार। अब देखें कि आपका यह चित्र जो है अनग्रुप हो गया। अब एक एक करके यह सेलेक्ट होगा। अब ये एक एक करके आप इसे मूव कर सकते हैं जहां मूव करना चाहें। इस तरह से आप ग्रुप विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अपने फाइल को सेव करें और कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने इंसर्ट मेनू और फॉर्मेटिंग मेनू के ऑप्शन का अभ्यास किया, जैसे कि सेक्शन, फुटनोट और endnote, caption, text frame, horizontal ruler, file, auto correct, group option का अभ्यास किया।